नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी YouTube channel Chandra_classes में। दोस्तों आज हम बात करेंगे बेलन की, बेलनाकार आकृति की, और इसमें हम देखेंगे वक्र पृष्ठ की कहाँ जरूरत पड़ती है, संपूर्ण पृष्ठ की कहाँ जरूरत पड़ती है और आयतन की कहाँ जरूरत पड़ती है। पूरा आपको डीपली समझाऊंगा क्योंकि ये UP TET, C TET, SSC, CGL और आपके जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हैं उन सब के लिए इम्पोर्टेंट क्लास है। तो दोस्तों स्किप ना करें, पूरा समझे, एक एक पैटर्न समझाऊंगा, एक एक फॉर्मूले का तरीका समझाऊंगा आपको। तो दोस्तों ध्यान से समझने की कोशिश करें कि मैं आपको क्या बता रहा हूँ और अपना कॉन्सेंट्रेट बनाए रखें। और स्टार्ट करने से पहले केवल दोस्तों इतना कहना चाहूँगा, यदि आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब कीजिएगा। तो दोस्तों बेलन, बेलन में तीन चीज़ें आती हैं दोस्तों। क्या आती हैं पहले मैं आपको फॉर्मूला समझा देता हूँ, उसके बाद पूरा डिटेल में आपको समझा दूंगा एक दो क्वेश्चन कराने के बाद। देखिए दोस्तों बेलन में तीन चीज़ें होती हैं। क्या होती हैं? तीन चीज़ें होती हैं। पहली कि आपका वक्र पृष्ठ, दूसरा संपूर्ण पृष्ठ और तीसरा है दोस्तों आयतन। क्या है दोस्तों? आयतन। ठीक है दोस्तों, तो इन तीनों चीज़ों को हमें पूरे डिटेल में पैटर्न के साथ समझना है कि ये चीज़ें होती क्या हैं। ठीक है दोस्तों, देखिए कि जब हम वक्र पृष्ठ की बात करते हैं तो वक्र पृष्ठ का जो फॉर्मूला होता है वो होता है दोस्तों टू पाई आर एच। ठीक है, और जो संपूर्ण पृष्ठ का जो फॉर्मूला होता है वो होता है टू पाई आर कोष्टक में एच प्लस का आर। ठीक है, आयतन का जो फॉर्मूला होता है वो पाई आर स्क्वायर एच होता है। ठीक है, अब देखिए इन तीनों चीज़ों में अंतर क्या है दोस्तों। आपने पढ़ा होगा वक्र पृष्ठ, कंफ्यूज हो जाते हैं कि जब क्वेश्चन आता है तो हमें ये माइंड में सो, खुद सोचना पड़ता है कि इसमें आयतन लगेगा, संपूर्ण पृष्ठ लगेगा या वक्र पृष्ठ का फॉर्मूला लगेगा, क्योंकि ये चैप्टर बिना फॉर्मूले के आपका नहीं हो सकता। देखिए दोस्तों, वृत्त की परिधि का फॉर्मूला होता है टू पाई आर. ठीक है, लेकिन बेलन में यहाँ ये ऊंचाई होती है। क्या होती है दोस्तों? ऊंचाई होती है ये, इस वजह से ये बेलन का एच यहाँ ऊंचाई के कारण जुड़ जाता है। ठीक है, दूसरा टू पाई आर, इसमें डबल आर होते हैं। ठीक है, वो स्क्वायर में चलता है क्योंकि यहाँ जो संपूर्ण पृष्ठ अंदर से और बाहर से होता है। अभी आपको डिटेल में समझाऊं, आयतन वजन की बात करता है। ठीक है दोस्तों, अब जैसे अगर मैं सिंपली तौर पर देखूं कि मेरे पास ये मार्कर है, क्या है? मार्कर, ये बेलनाकार है, ठीक है। अगर इस मार्कर को मैं ऊपर से रंगने की बात करूं, ऊपर से रंगने की बात करूं और ये कहूं एक वर्ग सेमी इसका खर्चा पाँच रुपये है रंगने का, तो जब मैं केवल ऊपर से रंगने की बात करूंगा, केवल ऊपर से रंगने की बात करूंगा तो किसका फॉर्मूला लगेगा? वक्र पृष्ठ का। मतलब बेलन का जो ऊपरी हिस्सा है उसके लिए कौन सा फॉर्मूला लगाते हैं दोस्तों? वक्र पृष्ठ लगाते हैं, ठीक है। संपूर्ण पृष्ठ लगाते हैं दोस्तों कि जब ये बेलनाकार भाग है तो इसके अंदर का, इसके बाहर का पूरा हिस्सा अगर मैं रंगने की बात करूं, पुताई करने की बात करूं, ठीक है, इस पर कुछ कवर चढ़ाने की बात करूं, तो क्या हो, अंदर से और बाहर से दोनों तरफ से, ठीक है, या प्लाई चिपकाने की बात करूं तो उसमें कौन सा लगेगा? संपूर्ण पृष्ठ का। देखिए वक्र पृष्ठ तब लगता है जब केवल ऊपर के हिस्से की बात हो, ठीक है, ऊपर के केवल इस वाले हिस्से की पूरे की, यहाँ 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 इस वाले की। और जब संपूर्ण पृष्ठ का मतलब होता है जैसे भी ये भी बेलनाकार है तो इसके अंदर भी रंगा जाए, इसके बाहर भी रंगा जाए, पूरे तरीके इसको रंगा जाए, इसमें लगता है दोस्तों संपूर्ण पृष्ठ। बात आती है दोस्तों आयतन की। आयतन मतलब इस मार्कर में कितना वजन है, या फिर एक बेलनाकार बाल्टी जो है वो रेत से भरी हुई है या पानी से भरी हुई है, तो उसमें हमें आयतन के फॉर्मूले की आवश्यकता पड़ने वाली है। तो दोस्तों क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हम हम समझते हैं कि हमको किस प्रकार से क्वेश्चन देता है और किस प्रकार से आपसे पूछता है। तो ये तो फॉर्मूले हैं दोस्तों। जब बेलन के ऊपर के हिस्से की बात होगी तो वक्र पृष्ठ, संपूर्ण पृष्ठ मतलब पूरे बेलन की बात होगी अंदर से और बाहर से। जैसे कि टैंकर होता है, पानी का टैंकर होता है, गोलाकार बेलनाकार, उसको अगर ऊपर से रंगने की बात करूं तो वक्र पृष्ठ लगेगा, उसको पूरा रंगने की अंदर और बाहर से बात करूं तो संपूर्ण पृष्ठ लगेगा, उसमें पानी भरने की बात करूं तो आयतन लगेगा। ठीक है दोस्तों, तो क्वेश्चन समझते हैं और धीरे आराम से करते हैं। तो ये है आपका बेलन से संबंधित क्वेश्चन जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए दोस्तों क्वेश्चन है, एक बेलनाकार टैंक का व्यास, जैसे ये बना हुआ है इसी प्रकार से बेलनाकार टैंक है, उसको यूं कर दूं तो बेलनाकार टैंक है जिसका व्यास, व्यास मतलब पूरा होता है दोस्तों, व्यास क्या होता है? पूरा होता है, जो त्रिज्या का क्या होता है? दोगुना, जिसकी लंबाई 15 सेंटीमीटर है, मतलब लंबाई मतलब ऊंचाई, ठीक है। उसे बाहर से रंगने का खर्च दस रुपये वर्ग मीटर हो तो पूरा रंगने का खर्च बताइए। दस रुपये वर्ग मीटर का भी मतलब समझाऊंगा, कैसे क्वेश्चन बनता है वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है दोस्तों। तो सबसे पहले हम बात जब बात कर रहे हैं बाहर से रंगने की, मैंने आपको बताया था जब मैं बाहर की बात करूंगा, बाहरी क्षेत्र की बात करूंगा तो क्या लगाऊंगा दोस्तों? वक्र पृष्ठ। क्या लगाऊंगा? वक्र पृष्ठ। तो यहाँ दोस्तों सबसे पहले तो हमें वैल्यू फाइंड करनी है। वैल्यू फाइंड कैसे करेंगे कि इसका जो व्यास है, जो व्यास है वो कितना है दोस्तों? चौदह, ठीक है। और जो त्रिज्या है दोस्तों, वो क्या होती है, व्यास की आधी होती है। तो चौदह बट्टे कितना हो जाएगा दोस्तों, दो, दो से कटेगा सात, तो त्रिज्या आ जाएगी सात, ठीक है। उसके बाद लंबाई, लंबाई मतलब देखिए, देखिए त्रिज्या को आर बोलते हैं, लंबाई मतलब ऊंचाई हो जाएगी, वो दे रखी आपकी दोस्तों पंद्रह मीटर। अब देखिए दोस्तों, जब पंद्रह मीटर में ही आपकी त्रिज्या आई, मीटर में ही आपकी ऊंचाई है और वर्ग मीटर रंगने की बात कर रहा है, मतलब ये आपका बेलनाकार मैंने भाग बना दिया है। अगर मैं केवल इसी की बात करूं कि इसकी ऊंचाई है दोस्तों कितनी, पंद्रह, इसका व्यास है दोस्तों कितना सात, सॉरी व्यास है कितना चौदह है, तो त्रिज्या हो जाएगी यहाँ से यहाँ तक केवल सात, ठीक है। इसी को रंगने की बात करूं। अब बात करता है वर्ग मीटर कि ये मीटर में दिया हुआ है, वर्ग मीटर का मतलब वर्ग प्रति मीटर, और एक वर्ग प्रति मीटर, प्रति मीटर का मतलब हो गया कि वर्ग प्रति मीटर का मतलब कि एक दर से एक दर से एक दर से एक दर से वर्गाकार, मतलब इतने हिस्से को रंगने का जो खर्च है वो है दोस्तों आपका दस रुपये। तो इसको पूरे रंगने का खर्च कितना होगा, तो मैंने कहा, क्या कहा था आपको फॉर्मूला समझाते समय कि बाहरी क्षेत्र की बात होगी, बाहरी क्षेत्र की बात होगी रंगने की, तो हम क्या लगाएंगे, वक्र पृष्ठ। तो हम क्या फॉर्मूला लगाएंगे दोस्तों, सबसे पहले वक्र पृष्ठ। तो यहाँ लगाएंगे बेलन का जो होता है क्या, वक्र पृष्ठ। क्या लगाएंगे, बेलन का वक्र पृष्ठ। और बेलन का वक्र पृष्ठ क्या बताया था मैंने दोस्तों आपको, बेलन का वक्र पृष्ठ बताया था टू पाई आर एच, ठीक है दोस्तों। तो टू का टू हो जाएगा, पाई की वैल्यू बाईस बटा सात होती है, गुणा आर आपके आप आ गया है आपका सात, और ऊंचाई है कितनी दोस्तों पंद्रह, तो ये हो जाएगा मल्टीप्लाई में सात से सात कटेगा, ठीक है, और ये हो जाएगा चौवालीस गुणा पंद्रह, तो चौवालीस का गुणा पंद्रह में होगा तो पंद्रह चौका साठ, छः कैरी लग जाएगा, पंद्रह चौका साठ, ये हो जाएगा छः सौ साठ, क्या आ जाएगा इसका वक्र पृष्ठ आ जाएगा। मतलब वक्र पृष्ठ मतलब 660 मीटर, 660 मीटर इसका पूरा एरिया है बाहर से, बाहर से 660 मीटर क्या है इसका पूरा एरिया है। एरिया मतलब क्षेत्रफल की बात करेंगे, वक्र पृष्ठ मतलब ऊपर का हिस्सा, ठीक है। उसके बाद ये कह रहा है कि कितना खर्चा आता है, दस रुपये वर्ग मीटर। कितना आता है, दस रुपये वर्ग मीटर। अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यूपी टेट, सी टेट और आपके एसएससी से संबंधित बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, आपको बहुत मज़ा आने वाला है। एक क्वेश्चन और कराऊंगा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन जो इससे रिलेटेड है और थोड़ा हार्ड लेवल का, ठीक है। तो आप इसकी प्रैक्टिस करें और जो क्वेश्चन ना आए आप कमेंट बॉक्स में मुझे लिखकर वो क्वेश्चन पूछ सकते हैं, मैं आपको तुरंत उसका जवाब दूंगा, ठीक है। तो दोस्तों अब बात कर रहा था किसकी, रंगने की बात कर रहा था, कितने, दस रुपये। तो हमें क्या करना है, जो आपका 660 आया है उसमें कितने का गुणा कर देंगे, दस का, तो उसको रंगने का जो खर्च आएगा वो आएगा दोस्तों छियासठ सौ रुपये। क्या आएगा? छियासठ सौ रुपये, ये आ जाएगा उसका दोस्तों आंसर। तो दोस्तों एक क्वेश्चन और करते हैं जो कि आयतन से रिलेटेड होगा। देगा कैसे क्वेश्चन को वो मैं आपको समझाता हूं और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन मैं आपको पढ़ के समझाता हूं। देखिए क्वेश्चन है, एक बेलन के आधार की परिधि 33 सेंटीमीटर और बेलन के बेलन का जो आयतन है वो 1732.5 सेमी क्यूब, आयतन सेमी क्यूब में होता है, तो बेलन की ऊंचाई बताइए, सेंटीमीटर में ही पूछी है। ठीक है दोस्तों, अब देखिए दोस्तों आप कंफ्यूज मत होना, जब बेलनाकार बाहर भाग की बात हो रही है लेकिन यहाँ परिधि की बात कर रहा है, लेकिन कह रहा है आधार की परिधि, तो वो पूरे बेलन के वक्रपृष्ठ की बात नहीं कर रहा, वो केवल बात कर रहा है आधार की परिधि। आधार की परिधि, आधार की परिधि मतलब ये वाले हिस्से की, और ये वाला जो हिस्सा होता है दोस्तों वो होता है वृत्ताकार। तो वृत्त की परिधि का पहले हम फॉर्मूला लगाएंगे और वहां से आर निकालेंगे, क्योंकि ये कि ये आधार की वृत्त की परिधि की बात कर रहा है तो आधार की वृत्त की परिधि केवल ये गोलाकार भाग हो गया वृत्ताकार। तो हम देखेंगे इसमें कौन सा फॉर्मूला आएंगे दोस्तों। पहले इसको मैं थोड़ा मिटा देता हूँ, इतने में आ जाएगा ये, तो इसमें लगाएंगे वृत्त की परिधि। वृत्त की परिधि का फॉर्मूला लाएंगे और वृत्त की परिधि का जो सूत्र होता है वो होता है टू पाई आर. ठीक है, टू पाई are. तो वृत्त की परिधि दे रखी है तैतीस, तो यहाँ तैतीस रखेंगे बराबर टू का टू, पाई का मान होता है बाईस बटा सात गुणा हो जाएगा आर. ठीक है, ये कटेगा ग्यारह से तीन बार और ग्यारह से ये दो बार। ठीक है, सात या इक्कीस हो जाएगा, तो ये आ जाएगा इक्कीस बराबर फोर are, तो आर बराबर हो जाएगा इक्कीस बटा चार। तो आपकी आ गई त्रिज्या, आपकी क्या आ गई त्रिज्या। अब दे रखा है दोस्तों आयतन, आयतन खुद दे रखा है तो आयतन का ही फॉर्मूला लगेगा जब आयतन की बात कर रहा है। तो यहाँ लिखेंगे बेलन का आयतन, क्या लिखेंगे? बेलन का आयतन, शॉर्ट में लिख देता हूँ। बेलन का आयतन का फॉर्मूला मैंने बताया था पाई आर स्क्वायर एच. ठीक है, पाई आर स्क्वायर एच. तो बेलन का जो आयतन है वहां हम आयतन रख लेंगे। आयतन जो है वो है सत्रह सौ बत्तीस पॉइंट पाँच बराबर पाई का मान तो बाईस बटा कितना होता है सात रख देंगे। आर दिया है तो आर कितना है आपका इक्कीस बटा चार, दो बार है तो इक्कीस बटा चार गुणा एच का एच। एच हमें क्या निकालना है, फाइंड करना है। अब एच ही फाइंड करना है तो हम क्या करेंगे, इसमें क्या करना है, एच फाइंड करना है इसमें। ठीक है, अब देखिए ये पूरा मल्टीप्लाई में यहाँ चला जाएगा और ये पूरा यहाँ नीचे आ जाएगा। ठीक है, देखिए दोस्तों, अब हमें क्या करना है, एच फाइंड करना है। तो ये सब मिला के मल्टीप्लाई में चला जाएगा, तो सत्रह सौ बत्तीस पॉइंट पाँच गुणा चार चौका सोलह गुणा एक सात का सात, नीचे आ जाएगा आपका बाईस गुणा इक्कीस गुणा इक्कीस। इसको मल्टीप्लाई नहीं करेंगे अभी क्योंकि कट जाएगा तो थोड़ा आसान हो जाएगा। देखिए पॉइंट से एक जीरो बढ़ा लेंगे, ये हो जाएगा दो सौ दस। अब देखिए दोस्तों ग्यारह से ये जरूर क्रॉस हो रहा होगा, अगर ये ग्यारह से क्रॉस हो तो ग्यारह से करना जानते हैं, आसानी से कर सकते हैं। उसके बाद तीन से ये जो क्रॉस हो जाएगा तो हम क्या करेंगे, इसको यहाँ थोड़ा लिख देते हैं तो आपको और अच्छा लगेगा। ये आ जाएगा पंद्रह सौ पचहत्तर गुणा सोलह बटा कितना आ जाएगा, दो गुणा तीन गुणा दो सौ दस। ठीक है, अब देखिए दोस्तों दो से ये आठ बार क्रॉस, आगे पिचहत्तर गुणा आठ बटा तीस। ठीक है, अब तीन से इसको काटेंगे तो तीन दूना छः, तीन पंजा पंद्रह, तीन से दस बार क्रॉस होगा, पाँच से पाँच बार क्रॉस होगा, पाँच से दो बार क्रॉस होगा, दो से चार बार क्रॉस होगा और चार पंजा हो जाएगा बीस। तो इस बेलन की जो ऊंचाई आएगी वो आ जाएगी दोस्तों आपको बीस। केवल आपको इतना ध्यान रखना है कि ऊंचाई ही पूछी है। इस क्वेश्चन में सिंपल सी बात मैं बताऊं, इसमें इंपॉर्टेंट क्या था, इसमें इंपॉर्टेंट था कि वृत्त की परिधि दी हुई थी, वक्र पृष्ठ नहीं था, ये वृत्त की परिधि थी, मतलब आधार का जो परिधि दिया हुआ था वो वृत्त की परिधि कहलाती है। इस वजह से मैंने आपको ये क्वेश्चन कराया है, इसमें आप कंफ्यूज ना हो, बस इतना। आयतन की जगह हमने आयतन को रखा है और यहाँ पाई की वैल्यू बाईस बटा सात रखा है, आर है कितना आपका इक्कीस बटा चार, तो इक्कीस बटा चार दो बार रखा है, एच का एच रखा है। इसके बाद दोस्तों आप खुद कैलकुलेशन अच्छी तरीके से कर सकते हैं, इसको कैलकुलेट कीजिए। मैंने जो कैलकुलेट किया है अलग तरीके से, आप भी अलग तरीके से कैलकुलेट कर सकते हैं। तो वीडियो पूरा देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद। आगे लाएंगे हम शंकु और शंकु के बाद लाएंगे हम बहुभुज। ठीक है दोस्तों, और एक बात करेंगे त्रिज्यखंड की, जिसमें से क्वेश्चन बनता है और आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।